नमस्कार साथियों, Advocate Narendra Joshi YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। साथियों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम हमारे चैनल पर जनहित के मुद्दे उठाते रहते हैं। आज की तारीख में संपूर्ण विश्व के साथ भारतवर्ष कोरोना की एक महावैश्विक बीमारी के अंदर उलझ कर उलझ गया है। सरकार और प्रशासन अपने स्तर पर बहुत ही बेहतरीन प्रयास कर रहे हैं, जिसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन वहीं पर डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ, पुलिस, सफाई कर्मी एक कोरोना वॉरियर्स के रूप में समाज में अपना बेहतरीन योगदान दे रहे हैं। लेकिन वहीं पर एक आर्थिक मंदी का दौर आता नजर आ रहा है। प्रत्येक व्यक्ति जो आज की तारीख में शहरों में किराए के मकान लेकर रह रहा है या किराए की दुकानों में अपना व्यवसाय कर रहा है, उसकी स्थिति दिन ब दिन बुरी होती जा रही है। प्रशासन ने, सरकार ने इस संदर्भ में गाइडलाइन जारी की कि शहरों के अंदर कोरोना के इस लॉकडाउन अवधि के अंदर यदि कोई भी व्यक्ति किराए के मकान में रह रहा है और किराए की दुकान कर रहा है तो वहाँ पर उसे किराए वसूली के लिए उस पर दबाव नहीं डाला जाए, उसे धमकाया नहीं जाए, न ही किसी भी रूप से उसको परेशान किया जाए। किंतु कुछ लोग इन बातों को नज़रअंदाज करते जा रहे हैं। आज ऐसी स्थिति के अंदर जहां किराएदार लोगों को दो वक्त के खाने की रोटी नसीब नहीं है, उस वक्त वह मकान मालिक जो बरसों से उनसे किराया ले रहे हैं, एक लंबे समय से किराया ले रहे हैं, वो मात्र महीना या दो महीना किराया नहीं आने पर जो किराएदार है उनको मकान खाली करने की धमकी दे रहे हैं और जबरन किराए वसूली की मांग कर रहे हैं। इस संदर्भ में प्रशासन ने स्पष्ट गाइडलाइन जारी की हुई है, स्वयं सरकार ने भी इस बारे में गाइडलाइन जारी की गई है, किंतु यह लोग किसी की सुनना नहीं चाहते हैं। इस कारण आज हमने संपूर्ण भारतवर्ष में प्रत्येक मकान और दुकान मालिक के नाम एक पत्र जारी किया गया है। यह पत्र जो है आप हमारे फेसबुक पेज advocate Narendra Joshi and associate पे पोस्ट पाएंगे और उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अगर आप चाहते हैं कि हमारा मुद्दा सही है और आप हमारी आवाज़ को भारतवर्ष के प्रत्येक मकान मालिक या दुकान मालिक तक पहुंचाना चाहते हैं तो उस पोस्ट को शेयर ज़रूर करें और इस यूट्यूब वीडियो को भी आप प्रत्येक उस व्यक्ति तक भेजें जो कि किराएदार है या मकान मालिक है, दुकान मालिक है या जो भी है। यह वीडियो हमारे लिए एक सद्भावना संदेश है प्रत्येक उस व्यक्ति के लिए जो कि आज की तारीख में पीड़ित है। मैं इस पत्र के माध्यम से इसमें क्या है संक्षिप्त रूप में आपको बताने का प्रयास कर रहा हूँ।
पत्र की समान लैंग्वेज के अंदर मैं मेरी बात को रिपीट कर रहा हूं कि यह हमारा निवेदन पत्र प्रत्येक उस भारतीय के लिए है जो कोरोना की इस वैश्विक महामारी में देश को सहयोग करना चाहते हैं। आज की तारीख में डॉक्टर्स, मेडिकल स्टाफ, पुलिस, सफाई कर्मी कोरोना वॉरियर्स की श्रेणी में है और संपूर्ण देश को उन पर नाज है, उनकी कर्तव्य परायणता पर। सरकार, स्थानीय प्रशासन अपना कार्य बखूबी कर रहा है, किंतु क्या संपूर्ण दायित्व सरकार, प्रशासन या इन्हीं कोरोना वॉरियर्स का है? जी नहीं, कुछ दायित्व और जिम्मेदारियां हमारी भी है। इस विषम परिस्थिति में हम भी बन सकते हैं कोरोना वॉरियर्स और देश को एक सहयोग कर सकते हैं। हम भी परिचय दे सकते हैं कि इस विकट परिस्थिति में हम अपनी देशभक्ति का कुछ उदाहरण भी दे सकते हैं। जब से लॉकडाउन हुआ है, प्रत्येक व्यक्ति आर्थिक रूप से कमजोर हुआ है। वह इतना सक्षम नहीं है कि वह अपने मकान या दुकान का किराया दे पाए। दो वक्त की रोटी जुटाना भी उनके लिए मुश्किल हो रहा है। इस अवस्था में वह अपने मकान और दुकान का किराया किस रूप में दे पाएंगे? इन्हीं परिस्थितियों को देख सरकार, प्रशासन ने भी किराए के संदर्भ में अपनी गाइडलाइन जारी की है कि कोई भी मकान मालिक, दुकान मालिक कोरोना की इस अवधि में किराएदार को किराए के लिए बिल्कुल भी परेशान नहीं करे और न ही उन्हें मकान या दुकान खाली करने के लिए उन्हें परेशान करे, किसी प्रकार का दबाव नहीं बना पाए। और यदि वो किराया नहीं दे पाते हैं तो उन्हें किराया वसूली के लिए धमकाया नहीं जाए। यदि कोई ऐसा करता है तो वह बिल्कुल अनर्गल है, बिल्कुल ही अनुचित है। यह वही किराएदार है जो आपके दुकान और मकान के परिसर का उपभोग एक लंबे समय से कर रहे हैं और हमेशा समय पर आपको किराए का भुगतान करते आ रहे हैं। यहाँ बीच में मेरी मेरी बात को स्टॉप करके ये कहूँगा कि जब आप किसी को मकान या किसी को दुकान देते हो तो आप केवल ईंट और चूने से बना हुआ ढांचा देते हो, उसे पहचान देता है वह इंसान जो वहाँ रहता है। आज मैं केवल मेरे उदयपुर शहर की बात करूँ तो बड़े से बड़े प्रतिष्ठान जो उदयपुर के नामी प्रतिष्ठान है, वह केवल ईंटों का ढांचा और चूने से बनी हुई इमारत है, लेकिन उस जगह को पहचान उस दुकान किराएदार ने दी है। और आज की तारीख में मकान में यदि कोई रहता है तो उसमें सपनों संजय भावनाएं बनाई हैं, उसके प्रति प्रेम निष्पादित किया है, तो वह किया है उन किराएदारों ने। आप ये मान के चलिए कि मान लीजिए इस वैश्विक महामारी में हो सकता है ये मकान मालिक, दुकान मालिक आपका घर खाली कर के चले जाए और आने वाले दो साल तक आपको किराया नहीं मिल पाए। यह भी आप सोचें, एक मानव दृष्टिकोण से सोचे, मानव हृदय लेकर सोचे। आगे बात कर रहे हैं हम कि यदि कोई मकान मालिक, दुकान मालिक इस दौर में किसी भी रूप से अपने किराएदारों को किराए के लिए परेशान करते हैं या उन्हें जबरन परिसर खाली कराते हैं, तो इस अवस्था में किराएदार के जान माल का संकट उत्पन्न होगा और साथ ही सरकार द्वारा जारी गाइडलाइंस की अवहेलना भी होगी। लॉकडाउन की इस घड़ी में किसी व्यक्ति को अपने परिसर से बाहर निकालना या परेशान करना उस परिसर मालिक के विरुद्ध कानूनी कार्रवाई करने का पर्याप्त आधार होगा, क्योंकि यदि ऐसा होता है तो आपदा अधिनियम में निर्धारित कई बातों की अवहेलना होगी। मैं कहना चाहता हूं कि जहां सरकार ने लॉकडाउन किया है, प्रत्येक व्यक्ति को अपने घर में रहने के लिए निवेदित किया हुआ है और आदेश दिए हुए हैं, वहाँ यदि कोई मकान मालिक, दुकान मालिक किसी को जबरन घर खाली करवाता है तो इसका मतलब है उसे इस परिस्थिति में बाहर निकलकर कहीं और जाकर मकान देखना है। इस अवस्था में यदि कोई संक्रमण फैलता है तो उसके लिए वह मकान मालिक, दुकान मालिक भी उत्तरदायी है। और इस अवस्था में यदि वो किसी किराएदार को प्रभावित करता है तो वह राष्ट्रीय आपदा अधिनियम के अंतर्गत भी दोषी होगा। जब सरकार ने गाइडलाइन जारी की है और आप उसकी पालना नहीं करते हो, इसका मतलब आप राष्ट्रद्रोह कर रहे हैं। यह निवेदन पत्र मेरे फेसबुक पेज advocate Narendra Joshi and associate के फेसबुक पेज पर मैं पोस्ट कर रहा हूं, वहां से आप किसी को भी शेयर कर सकते हैं। यह पत्र इसीलिए सार्वजनिक कर रहा हूं क्योंकि विभिन्न क्षेत्रों से, चूंकि सामाजिक सरोकार से हम जुड़े हुए हैं, आज की तारीख में यूट्यूब चैनल पर करीब सत्रह हज़ार से अधिक फॉलोअर हैं। लोगों के कॉल्स आते हैं कि सर इस प्रकार की स्थितियां पैदा हो रही है। मुझे न केवल उदयपुर बल्कि राजस्थान के विभिन्न क्षेत्रों से फ़ोन आए कि सर मकान मालिक इस इस रूप से परेशान कर रहे हैं, आखिर क्या किया जाए। इस कारण जनहित के अंदर ये यूट्यूब चैनल पर ये पोस्ट कर रहा हूँ, जिसे आपको शेयर तो करना ही करना है, साथ ही फेसबुक पेज पर भी जाकर आप इस लिंक को जो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ उसको क्लिक करके आप वहाँ से भी शेयर करें। यह जनहित की बात है और इस जनहित में आपका सहयोग हमको चाहिए ताकि हम हमारी इस मुहिम को आगे बढ़ा सकें। यदि आपका समर्थन मिला तो विभिन्न मुद्दों पर और आएंगे हम, क्योंकि आज की तारीख में गरीब वह नहीं है जो सरकार की सूची में लिखा हुआ है। गरीब, कई व्यक्ति ऐसे गरीब है, आज मध्यम वर्गीय परिवार सबसे ज़्यादा दुखी है क्योंकि उनके ऊपर घर की ईएमआई है, उनके ऊपर कार्स की ईएमआई है, उनके ऊपर बच्चों के एजुकेशनल है, उनके ऊपर किराए है, और अगर उनको सरकार से रियायत की बात कही जाए तो एक परसेंट रियायत नहीं है। आरबीआई ने मॉनिटोरियम बढ़ाया तो क्या किस्तें माफ़ हो गई? जी नहीं, वह किस्तें उन्हें ब्याज सहित भरना है जो आने के बाद भारी पड़ जाएगी। क्या स्कूलों के शिक्षण शुल्क माफ़ कर दिए? नहीं, अभी कोई डिमांड नहीं रखी, लेकिन भविष्य में तो भरने ही भरने हैं। बिजली के बिलों की बात हुई, हार्ड बिल ना आए, सॉफ्ट कॉपी मेल पे आ गई और भरने की अंतिम तिथि आ गई। कौन सी रियायत सरकार द्वारा एक मध्यम वर्ग को दी गई है? इसीलिए आज हमारा ये प्रयास बनता है कि हम आज ऐसी आवाज़ उठाएं जिससे व्यक्ति प्रभावित नहीं हो और मध्यम वर्ग अपना जीवन अच्छी तरीके से जी सके। फिलहाल हम किराएदारी के मुद्दे पे बात कर रहे हैं। अगर आपका समर्थन मिला तो और कमेंट के अंदर आप किन मुद्दों को चाहते हैं कि हम जनता के लिए उठाएं, सरकार और प्रशासन तक आपकी आवाज़ पहुंचाएं, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिएगा, उन मुद्दों पर भी चर्चा की जाएगी। फिलहाल बात कर रहे हैं कि 50 से अधिक कॉल इस संदर्भ में हमें आए जो इस पीड़ा से गुजर रहे हैं और वह चाहते हैं इस संदर्भ में हम अपनी प्रतिक्रिया रखें। इस निवेदन पत्र के जरिए हम प्रत्येक मकान मालिक, दुकान मालिक से एक एडवोकेट होने के नाते नहीं, एक भारतीय होने के नाते, एक इंसानियत के नाते, एक मानव हृदय के कारण दिल से निवेदन करते हैं, पुरजोर निवेदन करते हैं कि कोरोना की इस विषम घड़ी में अपने किराएदारों को सहयोग करें। हो सकता है आपके लिए यह संभव नहीं हो कि राष्ट्र आपदा के इस समय के अंदर आप प्रधानमंत्री कोष में अपना दान दे पाए, आप चीफ मिनिस्टर कोष में अपना दान दे पाए, आप जिला प्रशासन को आप अपने चेक दे पाए। जरूरी नहीं है कि आप उतना बड़ा सहयोग कर पाए, लेकिन आप एक मकान मालिक हैं, आप चाहें तो तीन माह का किराया आप अपने किराएदारों को माफ करके और अपने बड़े दिल का परिचय दीजिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आप अपना एक वीडियो बनाइए कि आपने अपने किराएदारों का तीन महीने का किराया माफ़ किया अपने नाम और एड्रेस के साथ में। हम ससम्मान अपने चैनल पर आपका वह वीडियो प्रकाशित करेंगे और गौरव महसूस करेंगे कि हमारे वीडियो से आप पर कुछ अच्छा प्रभाव पड़ा। यदि आप अपने किराएदारों का तीन माह का किराया भी माफ़ करते हैं तो यकीन मानिए राष्ट्र आपदा के इस समय में आप स्वयं कोरोना वॉरियर्स की श्रेणी में आएंगे और आपको दिल से सैल्यूट रहेगा। साथ ही यदि किसी किराएदार के साथ अब कोई ऐसा कृत्य होता है तो निश्चित रूप से आप हमसे फोन संपर्क करें, उससे संदर्भित जानकारी दें। हम आपको विश्वास दिलाते हैं कि कोरोना के इस समय में इस तरह की परेशानी उत्पन्न करने वाले के खिलाफ हम आवश्यक कदम उठाएंगे, अवश्य उठाएंगे। और साथ ही विभिन्न न्यूज़ चैनल्स, अखबार, यूट्यूब चैनल्स और सोशल मीडिया द्वारा ऐसे मानव रत्नों को जो कोरोना के अवसर पर आम व्यक्तियों को परेशान करते हैं, किराएदारों को परेशान करते हैं, जो आज की तारीख में एक विकट परिस्थिति में जी रहे हैं, तो ऐसे मानव रत्नों को हम आम जनता, प्रशासन और सरकार की नज़र में भी लाएंगे, रूबरू कराएंगे हमारे चैनल के माध्यम से, न्यूज़ चैनल्स के माध्यम से, सोशल मीडिया और अखबारों के माध्यम से हम उनका नाम दुनिया के सामने उजागर करेंगे कि जब हमें कोरोना वॉरियर्स बनने की आवश्यकता है तो आज कुछ लोग ऐसे भी हैं जो आप सरकार और प्रशासन की गाइडलाइन का पूरी तरीके से अवहेलना करके लोगों को परेशान करते जा रहे हैं।
और इस महामारी की हालत में एक आम इंसान का दर्द नहीं समझ पा रहे हैं। लेकिन यह भी ध्यान रखें, हम उन असहाय लोगों की बात नहीं कर रहे हैं जिनके पास केवल एक कमरा है, जो अपना कमरा किसी को हज़ार, दो हज़ार, ढाई हज़ार में किराए देकर कोई अपंग, कोई अपाहिज, कोई बुजुर्ग महिला, कोई बुजुर्ग दंपत्ति उस किराए से अपना भरण पोषण करते हैं, तो वो उन चीज़ों के लिए मैं नहीं कह रहा हूँ। लेकिन जहाँ सक्षम है, आज की तारीख में कहता हूँ मैं कि लोग फ्लैट में रह रहे हैं, दुकानों में रह रहे हैं, मकानों में रह रहे हैं, अपने बिजनेस बंद पड़े हुए, ऐसी अवस्था में जब आज सारा देश एक हो चुका है तो प्रत्येक मकान मालिक, प्रत्येक दुकान मालिक से पुरजोर निवेदन करता हूं कि हमारे इस वीडियो को आप ध्यान से सुने और समझें कि आप कोरोना वॉरियर्स बने, आप योगदान दें। अगर आप तीन महीने का किराया अगर माफ़ भी कर देंगे तो आप पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। साथियों, ये जनहित में हमारी उठी हुई आवाज़ है, आप पर डिपेंड करता है कि आप इसे कितना शेयर करते हैं, कितना इसे आगे बढ़ाते हैं। और आप भी चाहते हैं कि हम किन्हीं और मुद्दों पर अपनी राय रखें तो आप कमेंट बॉक्स में उस बात को ज़रूर मेंशन करें। और जो ये पत्र है, यदि आप इसे देखना चाहते हैं, शेयर करना चाहते हैं, तो हमारे फेसबुक पेज को advocate Narendra Joshi and associate से आप इसे शेयर कर सकते हैं, इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, इसी प्रकार के जनहित के मुद्दे हम उठाते रहेंगे। इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जनहित में हमारी आवाज़ हमेशा उठेगी, उठती रहेगी। बस आपके प्रखर सहयोग, आपके प्रखर आवाज़ की हमको ज़रूरत पड़ेगी, आपके सहयोग की आवश्यकता पड़ेगी। तो एक और बार और निवेदन करता हूँ, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।